दोस्तों, अदरक की खूबी कौन नहीं जानता। तो चलिए आज बनाते हैं एक बहुत ही बढ़िया टेस्टी और इजी इंस्टेंट adrak Ka achar, जो बहुत ही आसानी से बन जाएगा और आप इसे डेली रोज़ में खा सकते हैं। आप जब चाहे उसे बना के तैयार कर सकते हैं। तो चलिए बनाना शुरू करें। सबसे पहले एक चम्मच मैंने सौंफ ली है, आधा चम्मच मेथी दाना लिया है और डेढ़ चम्मच मैंने राई दाना लिया है। अब इसे मीडियम से स्लो आंच पे हमें इसे रोस्ट करना है। तो दोस्तों, इसको थोड़ा सा टाइम लगेगा, चार से पाँच मिनट बिल्कुल मीडियम आंच पे करना है ताकि जले ना और बढ़िया सा इसका अरोमा आने लगे, तब हम इसे निकाल के अलग कर लेंगे। अब ठंडा होने पर हम इसे पीस देंगे और अच्छे से पाउडर बना देंगे। अब एक पैन ले लीजिए, उसमें मैंने तीन टेबलस्पून सरसों का तेल लिया है। अब हम इसमें डाल रहे हैं एक चौथाई कप भर के मैंने इसमें लहसुन डाली है, यानी कम से कम पंद्रह से पच्चीस कलियाँ मैंने ली होंगी। साथ में मैंने हैंडफुल करी लीव्स डाल दी है। अब हम इसमें डाल रहे हैं सौ ग्राम अदरक। तो अदरक को मैंने थोड़ा सा बारीक पतला सा काट दिया है ताकि जल्दी से पक भी जाए और इसको गलने में टाइम ना ले। तो अब हम इसे डाल के मीडियम आंच पे कम से कम दो से चार मिनट तक उसको पकने देंगे। हल्का सा ये फ्राई हो जाए, उसके बाद हम इसमें मसाले डालेंगे। तो हमने एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर लिया है, एक से डेढ़ चम्मच मैंने इसमें नमक लिया है और एक चम्मच मैं इसमें डाल रही हूँ हींग। अब हम डालेंगे इसमें लाल मिर्च पाउडर। तो चार टीस्पून मैंने लाल मिर्च पाउडर ली है। आप चाहे तो थोड़ा सा अगर तीखा आपकी मिर्ची ज़्यादा तीखी हो तो आप उसमें कश्मीरी लाल मिर्च ऐड कर सकते हैं। अब हमने इसको अच्छे से मिक्स करने के बाद एक चौथाई कप हम इसमें जो है इमली का पल्प मिला रहे हैं। तो अच्छा गाढ़ा इमली का पल्प लिया है। साथ ही 20 ग्राम मैं इसमें गुड़ डाल रही हूँ। हल्का सा जो मिठास है वो इमली के खट्टेपन को जो टैंगी टेस्ट है उसको बैलेंस करेगा। तो इसका स्वाद बहुत ही बढ़िया और टेस्टी हो जाएगा। हल्का मीठा हल्का खट्टा बहुत ही बढ़िया लगेगा। अब अच्छे से मिक्स करने के बाद जो हमारा पाउडर किया हुआ मसाला है वो अब हम इसमें डाल देते हैं। तो बस दोस्तों, बहुत इजी और आसान तरीके से हमारा जो adrak Ka achar है वो तैयार हो चुका है। आप इसे अच्छे से मिक्स करें और मिक्स करके आप इसे गैस को ऑफ़ कर दें। तो बस हमारा adrak Ka achar तैयार है। आप इसे इमीडिएट इंस्टेंट भी खा सकते हैं और कम से कम इसे एक महीने तक आपको स्टोर करके रख सकते हैं। आप इसे रोटी के साथ भी बहुत ही चाव से खा सकते हैं, चावल के साथ खा सकते हैं। तो दोस्तों, इसे एक बार आप ज़रूर बना के ट्राई करें। I am sure कि आपको ये बहुत पसंद आएगा। और दोस्तों, अगर आपने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें।